करके दिल तेरे हवाले।
या फिर यूं ही आ मिले हो।
ऐसे क्या देख रही हो?
नमाज पढ़ते हुए तुम्हारे चेहरे पर इतना सुकून, वो देख रही हूँ।
ये शुक्रगुजारी का सुकून है। जब कोई भी इंसान शुक्रगुजार होता है तो उसके अंदर का सुकून बहुत बहुत बाहर आ जाता है। और मैं अल्लाह का शुक्र कर रहा था कि मुझे इतनी अच्छी बीवी का साथ मिला।
मैं सोच रही थी कि जब हमारे बच्चे हो जाएंगे तो उन्हें दीन के बारे में तुम ही सब कुछ सिखा दोगे, अच्छाई और बुराई का फर्क बता दोगे। उन्हें तो किसी और के पास जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी।
सिर्फ मुझसे नहीं, तुमसे भी सीखेंगे,
मैं कैसे बताऊंगी, मुझे तो इतना नॉलेज ही नहीं है।
तुमसे सच बोलना सीखेंगे, हक की बात करना सीखेंगे, लोगों का ख्याल करना सीखेंगे और अपनी गलती का एतराफ़ करना सीखेंगे। ये सब मैंने तुमसे सीखा।
Really David?
अब तो सही नाम ले लो।
मैं तो कहूंगी, क्योंकि जब हम अमेरिका जाएंगे तो सब तुम्हें डेविड ही के नाम से पुकारेंगे, तो मैं चाहती हूँ कि तुम इस नाम के यूज्ड टू हो जाओ।
जुल्फी और इकबाल के निकाह के बाद हम लोग वहां पे शिफ्ट हो जाते हैं। तुम यहाँ पे सब कुछ कब वाइंड अप करोगे?
मैं अमेरिका नहीं जाऊंगा।
डेविड, बट
वो मुझे दादाजी से कुछ बात करनी है और उनका बी पी चेक करना है। मैं चलता हूँ।
मैं सोच रही हूँ नसीमा को फोन करूँ इकबाल के रिश्ते के सिलसिले में। क्या ख्याल है आपका?
भाई वो बाबूजी से पहले पूछ लेना, उसके बाद नसीमा को फोन करना। बाबूजी ने कोई रिश्ता जरूर देखा है।
अब्बा जी फिर कोई फैज़ जैसा नमूना ढूंढ लेंगे। मुझे तो फैज़ पहले भी अच्छा नहीं लगता था, बस एक ही खूबी थी, खानदान और ज़ात। आप देख लीजिएगा अब्बा जी ना फिर कोई मामे चाचे के बेटे का रिश्ता ढूंढ लेंगे और इकबाल की जिंदगी अजीरन हो जाएगी। नसीमा के पास अच्छे अच्छे घरानों के रिश्ते।
अभी तुम्हें बताया है कि बाबूजी से पूछे बगैर मत करना नसीमा को फोन।
हाँ वैसे वो है ना मुदस्सिर भाई, बातें बहुत करेंगे।
तो करने दो, क्या बातें करेगा?
यही कि हम इतने एडवांस हो गए कि ख़ानदानी रस्म और रिवाज को बदलने चले। ख़ानदान और बिरादरी से बाहर निकलकर पहले सुरैया का और अब इकबाल का।
मुझे परवाह नहीं है उसकी बातें बनाने से, उसका तो काम है हर वक्त ये कर लो वो कर लो। भाई हमने कभी उसके बच्चों के रिश्ते के बारे में कभी हमने इंटरफेयर किया है? बना ले दो, भाड़ में जाए।
अच्छा चले, जल्दी जाइए और जल्दी वापस आइएगा।
क्या रखा है इसमें?
आलू मटर गाजर की सब्जी।
आलू मटर गाजर की, इसमें थोड़ा सा जहर भी डाल देती। सब्जी सब्जी सब्जी।
मैं नसीमा को फोन करती।
हाँ भाई दाऊद, अमेरिका कब जा रहे हो? अमेरिका जा रहे हैं।
पापा जी मेरा अमेरिका जाने का कोई इरादा नहीं है।
इसलिए शादी की थी ना आपने, अमेरिका जाना था आपको।
मैं अमेरिका नहीं जाऊंगा।
डेविड को मेरे साथ जाना होगा, मैं तो यहाँ नहीं रह सकती। मुझे लीगल प्रोसेस के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी चाहिए कि डेविड कैसे अमेरिका जा सकता है।
दादाजी ब्लड प्रेशर थोड़ा हाई है, दवा ले रहे हैं आप?
हाँ, दवा तो ले रहा हूँ सुबह शाम।
कोई टेंशन है आपको?
नहीं, टेंशन तो भी नहीं। ये बताओ कि कनीज़ फातिमा की अब तबीयत कैसी है?
बिल्कुल ठीक है।
दाऊद, मैंने तुम्हारी बात पे बहुत गौर किया, सारे रात सोचता रहा, बिशारत और रजिया से भी मशवरा किया,
दादाजी कौन सी बात?
नवीद और इकबाल के रिश्ते के बारे में।
तो फिर?
फिर ये कि मैं नवीद को मना कर दूंगा, इकबाल भी राजी नहीं है।
दादाजी ये तो बहुत अच्छा करेंगे आप।
मुझसे बड़ी गलती हो गई, बड़ा वक्त बर्बाद किया मैंने इकबाल का। अव्वल तो मुझे उसकी शादी फैज़ से करनी ही नहीं चाहिए थी, पर रिश्तेदारी और ख़ानदान के चक्कर में उलझा रहा। बदकिस्मती से उसकी तलाक हो गई। फिर तलाक के बाद उसे घर ही में बिठाए रखा। तो पूरे ख़ानदान में उसके जोड़ का कोई रिश्ता नहीं था। नवीद ने जब तुम्हारे और कनीज़ फातिमा के रिश्ते की बात की तो शर्त के तौर पर मैंने नवीद और इकबाल के निकाह की बात की।
और ये पहली बार सच में आज सिर्फ तुम्हें बता रहा हूं कि बेचारा नवीद अपनी बेटी के मुस्तकबिल और अपनी नदामत के हाथों मजबूर होकर मान गया। लेकिन अब मैं अपनी बेटी की खुशी चाहता हूं।
दादाजी, आप सिर्फ इकबाल बाबू की खुशी को सोचिए, जो भी हुआ ना उसे पहुंचे।
ऐसे ही करना चाह रहा हूं। तुम जानते हो जुल्फी कहाँ रहता है?
खबर सुनानी सुनने की
Oh my God! Sorry. क्या हुआ?
कुछ नहीं, एक खुशी की खबर सुनानी है, सुनोगी तो बहुत खुश होगी।
क्या हम लोग अमेरिका जा रहे हैं?
ये मेरे के बीच में कहाँ से आ गई?
तो फिर क्या हुआ?
दादाजी जुल्फी से मिलना चाहते हैं।
क्यों?
जुल्फी और इकबाल के रिश्ते की बात के लिए।
Oh my God!
Yes.
मतलब दादा जान मान गए?
आहिस्ता आहिस्ता, ये बात भी सिर्फ मैंने तुम्हें बताई है, किसी और को नहीं बतानी।
मैं जुल्फी को तो बताऊं, इतनी खुशी की बात है।
यस कनीज़ फातिमा, बहुत बड़ी बात है। दादाजी की सोच बदल गई है और सच कहूं तो मेरी भी सोच जुल्फी के बारे में बदल गई है। वो वाकई बहुत अच्छा इंसान है। और एक और बात है, ये सब कुछ तुम्हारी पॉजिटिव थिंकिंग की वजह से हुआ है।
I'm so excited. मैं सब जल्दी से जुल्फी और इकबाल की शादी हो जाए और हम लोग अमेरिका चले जाए।
तुम्हें बार बार अमेरिका की इतना याद आ जाता है।
मुझे तो हमेशा से याद है, मैं परमानेंटली यहाँ पे रहने के लिए थोड़ी आई हूँ। इनफैक्ट मैं अभी इंटरनेट पे देख रही थी कि तुम्हारा वीजा कैसे प्रोसीड करना है, यहाँ रहकर या फिर मैं वहां जाकर तुम्हें स्पॉन्सर करूंगी। ये देखो, मैंने निकाला था।
फिलहाल मुझे हॉस्पिटल जाना देर हो रही है।
कहीं जा रहे हैं अब्बा जी?
हाँ बेटा, एक जरूरी काम से जा रहा हूँ।
मैं चाय लाई थी आपके लिए।
रख दो बेटा। अच्छा मुझे बताओ, कनीज़ फातिमा की तबीयत कैसी है? कनीज़ फातिमा, तुम्हारी तबीयत कैसी है?
अब मैं ठीक हूँ दादा जान।
शुक्र शुक्र।
अब्बा जी, आप मुझसे नाराज हैं?
नहीं तो नाराज हो तुमसे? बाप अपनी बेटियों से कभी नाराज नहीं होते, और अभी तुम्हारी जैसी साबिर और शाकिर बेटी से कि मुझे तो तुम्हारी नाराजगी का डर रहता है। मुझे माफ कर देना बेटी।
कैसी बातें कर रहे हैं आप अब्बा जी?
खैर, तुम्हारे लाडले की बेगम ने हंसते खेलते मुझे बड़ी नई बातें सिखाई कि अगर कोई भी काम गलत ना हो और हमारे दीन से मुतसादिम ना हो तो उसे अपनाने में कोई हर्ज नहीं है। जीते रहो बेटा। अच्छा मैं चलता हूँ।
कैसी बातें कर रहे थे अब्बा जी, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा।
मुझे लगता है कि
कि क्या
कि उन्हें आपकी और जुल्फी की शादी पे कोई एतराज नहीं है। मुझे लगता है कि दादा जान जुल्फी से मिलने गए हैं।
उन्हें किसने बताया जुल्फी के बारे में? तुमने?
मैंने तो सिर्फ डेविड को बताया था।
तो दाऊद ने अब्बा जी को बता दिया। उसे ऐसे नहीं करना चाहिए था। क्या सोच रहे होंगे अब्बा जी मेरे बारे में कि मैं किसी गैर मर्द के ख्याल में?
हाँ, ऐसी कोई बात नहीं है, बिल्कुल परेशान नहीं हो। डेविड ने दादा जान को नहीं बताया, बल्कि वो तो बता रहा था कि दादा जान ने आपके और मेरी बातें सुन ली थी। उससे उनको आइडिया हुआ कि जुल्फी आपको पसंद करता है।
सारे घर वालों को पता चल जाएगा।
क्या इज्जत रह जाएगी मेरी?
इकबाल, इस पे इज्जत और बेइज्जती वाली बात कहाँ से आ गई? और अगर आपको इतनी फिक्र हो रही है तो मैं आपको बता दूं कि ये बात सिर्फ मुझे और डेविड को पता है और हम किसी को नहीं बताएंगे। सो रिलैक्स एंड चिल। जुल्फी को फोन करके बताऊं कि दादा जान रिश्ता हंटिंग के लिए निकले हैं, सो तैयार हो जाए। ये फोन क्यों नहीं पिक कर रहा? आप क्यों परेशान हो रही? तो खुशी की बात है। रिलैक्स।
तुम भी ना।
अस्सलाम
वालेकुम।
दिलशाद जुल्फी
जी, वो उर्दू बाजार गए काम से, उसके बाद घर जाएंगे, फिर वहां से खाना खा के आएंगे।
अच्छा, शुक्रिया।
जब से मैं अमेरिका से आई हूँ मेरे अली का तो पेट ही ठीक नहीं हो रहा है। पानी भी हम मिनरल पी रहे हैं, खाने पीने में भी एहतियात कर रहे हैं।
मुझे तो हमेशा से याद है, मैं परमानेंटली यहाँ पे रहने के लिए थोड़ी आई हूँ। इनफैक्ट मैं अभी इंटरनेट पे देख रही थी कि तुम्हारा वीज़ा कैसे प्रोसीड करना है, यहाँ रहकर या फिर मैं वहाँ जाके तुम्हें स्पॉन्सर करूँगी।
पता नहीं यहाँ का वेदर है, खाने पीने, धूल मट्टी, I don't know.
जी क्या कहा आपने?
जी जी मैं कह रही थी, जब से हम अमेरिका से आए हैं चौथी बार अली का पेट खराब हुआ है। डॉक्टर साहब आपकी तबीयत तो ठीक है?
जी आ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। असल में आपको अमेरिका से आना नहीं चाहिए था। खैर अली बेटा मुंह खोलो, सामान बाहर निकालो, मुंह बंद कर लो।
क्या हाल है बेटा?
हेलो डैड, कैसे हैं आप?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
डैड मेरे पास एक गुड न्यूज़ है।
अच्छा बताओ।
दादा जान जुल्फी और इकबाल की शादी के लिए ऑलमोस्ट मान गए हैं।
ये ये कैसे हो गया ताया जान?
इसमें थोड़ा हाथ आपकी इंटेलिजेंट बेटी का भी है।
वो तो हमेशा होता है हर जगह पे।
बस आपको बहुत जल्दी इकबाल और जुल्फी की शादी की मैं गुड न्यूज़ दूंगी।
शुक्र है खुदा का बेटा, मेरे जहन से एक बोझ हट गया।
I know. अच्छा डैड, मैं शादी के बाद वापस अमेरिका आना चाहती हूँ, तो आप प्लीज़ किसी तरह मेरा पासपोर्ट भेज दें।
लेकिन दाऊद से तुमने पूछा है उसका क्या प्लान है?
डेविड को बता दिया मैंने। ऑब्वियसली अब उसने मुझसे शादी की है तो मेरे साथ अमेरिका भी रहेगा। मैं तो यहाँ नहीं रह सकती, तो वही मूव करेगा ना वहाँ।
तो बेटा दाऊद तुम्हारे साथ अमेरिका आएगा,
डिटेल में तो उससे बात नहीं हुई, लेकिन मुझे पता है कि वो मान जाएगा। मुझसे शादी करने का एक पर्पस उसका अमेरिका में सेटल होना भी तो था।
और अगर वो नहीं माना तो?
क्यों नहीं मानेगा, मान जाएगा। आप बस अंकल से देखिए, और उनके मिसेज आते हैं ना पाकिस्तान, आप बस उनके हाथ मेरा पासपोर्ट भेजते हैं।
हाँ बेटा, अब मैं सिद्दीकी साहब से बात कर लेता हूँ। अभी तो अमेरिका में बहुत रात हो रही है, मैं उनके फ़ोन नहीं कर सकता। सुबह बात करके I'll get back to you. खुदा हाफिज़।
बाय।
हेलो, अरे भाई कैसे है? ठीक ठाक तो है ना? क्या हो रहा है?
हाँ सब खैरियत है। वो पासपोर्ट तो तुम्हारे पास है ना, वो संभाल के रखना, किम को भी देने की जरूरत नहीं है।
अरे भाई ये तो अच्छा ही हुआ, किम की मुझे कॉल आ रही थी, मैं मंडी में था उस टाइम पे, मैं फोन उठा नहीं सका। अच्छा ही हुआ, चलो उससे बात ही नहीं हुई, वरना मैंने तो उसे पासपोर्ट के बारे में बता देना था।
शुक्र है बचत हो गई। वैसे एक बात है, दोस्त तुम मेरे हो बचपन के, लेकिन किम को तुम मुझसे ज्यादा जानते हो। और बहुत बड़ी बात है कि तुमने इतना बड़ा राज मुझसे छुपाया है।
अरे भाई कैसी बातें कर रहे हैं, कौन सा राज, कैसी बात मैंने तुझसे छुपाई?
अब ये राज तो तुम अपनी दोस्त किम से ही पूछो, मैंने अगर जिक्र कर दिया तो वो खफा हो जाएगी।
अरे भाई तुम बाप बेटी जो हो ना, मुझे मुझे हार्ट अटैक कराओगे, कमजोर दिल का मालिक हूँ। ये ये पहेलियां पूछने की उम्र नहीं रही मेरी।
<laughs> दिल को मजबूत रखो और अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखो मेरे दोस्त। वैसे अल्लाह तुम्हारा इकबाल बुलंद करे। <laughs> अच्छा बहुत रात हो गई है, मुझे सुबह जल्दी जाना है।
अच्छा चल खुदा हाफिज। ये इकबाल बुलंद करे, चल ठीक है।
और ठीक है, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज।
ये क्या दोनों बाप बेटी, उफ तौबा।
बहुत बहुत मुबारक हो आपको।
बहुत अच्छा रिश्ता मिला है मेरी बेटी को, माशाल्लाह। मेरी नाइमा तो है ही नसीबों वाली। सर्जन है सर्जन, और वो भी बहुत बड़े अस्पताल में। और तुम्हारा Dawood M B B S करके दो साल से एक ही हॉस्पिटल में जनरल फिजिशियन के तौर पे काम कर रहे हैं। अरे वो कहते हैं ना कि अल्लाह के हर काम में बेहतरी होती है। मेरी बेटी के नसीब में जनरल फिजिशियन नहीं था, सर्जन था, सर्जन।
जी, अल्लाह नसीब अच्छे करे।
अच्छा हाँ, अगले महीने की बारह तारीख को मैं मंगनी रख रही हूँ, तुम सब लोगों ने जरूर आना है।
मैं कोशिश करूंगी आने की।
कोशिश क्यों? अरे भाई मैं भी तो बहुत बड़ा दिल करके दाऊद की शादी में आई थी ना, तुम सब ने भी आना है। और हाँ वो सुरैया के बारे में क्या सोचा तुमने? वैसे एक बहुत अच्छा रिश्ता है मेरी नजर में।
वो सुरैया तो अभी आगे पढ़ना चाहती है, आप ऐसा करें इकबाल के लिए देखें।
इकबाल तुम्हारी नन?
जी जी वही।
अरे तुम्हारे ससुर जात बिरादरी से बाहर करने पे कैसे मान जाएंगे?
जी मान जाएंगे।
वाह भाई वाह, कमाल हो गया। वो तो बहुत सख्त और बहुत असूलों के पाबंद थे, वो कैसे मान जाएंगे जात बिरादरी के बाहर शादी करने पर?
ये सब मेरी बहू कनीज़ फातिमा का कमाल है। उसे लोगों को मनाना और दिलों को जीतना खूब आता है।
वाह, बड़े गुण गाए जा रहे हैं अपनी बहू के। वैसे बहू अगर अमेरिकन हो तो लोग उससे मुतासिर होके बिछ भी जाते हैं। अच्छा खैर छोड़ो। हाँ वैसे एक रिश्ता है तो सही मेरी नजर में, और वो इकबाल के जोड़ का भी है, लेकिन वो लोग जरा थोड़े गरीब हैं। वैसे उन्हें शादी की जल्दी है।
ठीक है फिर आप भेज दें।
अच्छा चलो बात करके देखती हूँ।
बिल्कुल। अच्छा अल्लाह हाफिज।
हाँ, honestly it feels so good Iqbal. मुझे तो आइडिया ही नहीं था कि हेयर ऑयलिंग से इतना सुकून मिलता है। आपके हाथों में ना मैजिक है। आपको अमेरिका में बहुत मिस करूंगी।
तो मत जाओ, यहीं रहो हमारे पास।
यहाँ नहीं रह सकती।
क्यों, हम अच्छे नहीं लगे तुम्हें?
पाकिस्तान अच्छा नहीं लगा?
नहीं नहीं, सब बहुत अच्छा है और पाकिस्तान भी बहुत अच्छा है, लेकिन मेरा मुल्क नहीं है ना पाकिस्तान। यहाँ पे कुछ दिन तो रह सकती हूँ लेकिन पूरी लाइफ नहीं।
मोहब्बत में बड़ी कुव्वत होती है क्या, वो आपको पाबंद कर देती है, कहीं जाने नहीं देती। जब तुम्हें दाऊद से मोहब्बत हो जाएगी तो तुम हमें छोड़ के नहीं जा सकोगी।
मोहब्बत क्या सिर्फ औरत को होती है, मर्द को नहीं होती। डेविड को अगर मुझसे मोहब्बत होगी तो वो मेरे बगैर नहीं रह सकेगा, हो सकता है वो चला जाए मेरे साथ।
लेकिन ब्याह के तो लड़की जाती है।
अगर लड़के ने लड़की से शादी की है तो वो उसके साथ रहेगा ना बाद में। क्या गुनाह है ये सब करना?
नहीं, लेकिन रिवाज ये नहीं।
ओह my God, Iqbal, रवाजों के लिए अपने कंफर्ट के साथ कॉम्प्रोमाइज करना चाहिए क्या?
भाई तुमसे बहस में कोई नहीं जीत सकता।
मेरी नसीमा से बात हुई है, बहुत अच्छा रिश्ता बताया उसने। मैंने हामी भर ली कि लड़के वालों को आने का कह दें। ये जिम्मेदारी अब्बा जी ने मुझे सौंपी है। सोच रही हूँ कि फिरदौस को भी फोन करके बुला ही लूँ।
रज़िया, ये गलत नहीं है? मतलब आप इकबाल की परमिशन के बगैर उन लोगों को क्यों बुला रही हैं?
इकबाल बहस में तुमसे हार सकती है, मैं नहीं। मैंने नसीमा से बात कर ली है।
बिस्मिल्लाह। पैदल आते आते शदीद प्यास लगी थी, इसलिए तुम्हें जहमत दी।
जहमत की कोई बात नहीं है, आप बुजुर्ग हैं, अब दरवाजे पर तो ग्लास नहीं थमा सकती थी मैं आपको।
जज़ाकल्लाह। तुम दिलशाद की?
बहन हूँ, सगी बहन तो नहीं हूँ, मगर सगी बहन से ज्यादा मान दिया है उन्होंने। आप जुल्फी भाई से मिलने आए हैं?
हाँ, उन्हीं से मिलने आया था।
अभी घर ही पर थे, थोड़ी देर पहले ही निकले हैं। वो उर्दू बाजार से आते ही फिर दुकान चले जाते हैं। बहुत ही मेहनती इंसान है जुल्फी भाई। थोड़ा सा लेट हो गए आप।
मैं बहुत लेट हो गया हूँ, मजीद लेट नहीं होना चाह रहा।
मैं पीछे पीछे हूं और वो आगे आगे, हाथ ही नहीं लग रहा।
आप जुल्फी भाई की बात कर रहे हैं?
नहीं, नसीब की बात कर रहा हूं, बेटी के नसीब की, जो बरसों पहले हमसे रूठ गया। अब लाख तलाश के बावजूद मिल नहीं रहा।
आप किसकी बात कर रहे हैं? किसकी बेटी?
इकबाल करामत, बेटी है मेरी।
आप इकबाल के वालिद हैं?
तुम जानती हो उसे?
अच्छी तरह से। वो कॉलेज में मेरी सहेली थी, एफ ए हम दोनों ने साथ किया था, फिर उसकी शादी हो गई थी। और आ, आप उठ क्यों रहे हैं? मैं आपके लिए चाय बनाकर लाती हूँ।
मुझे जाना है बेटा।
चाय पिलाए बगैर मैं आपको नहीं जाने दूंगी। बहुत सारी बातें करनी है आपसे, आपको बहुत कुछ बताना है अंकल, प्लीज ठहर जाइए।
इकबाल, don't worry, मैं आपकी लव स्टोरी को कंप्लीट करके अमेरिका जाऊंगी।
मेरी कोई लव स्टोरी नहीं है।
अच्छा चले, सीक्रेट स्टोरी।
पता नहीं रज़िया भाभी को भी क्या हो गया। तुम तो कह रही थी कि अब्बा जी उनसे मिले थे, मना करते थे ना।
यहाँ पर एक तो हर इंसान अपने फैसले करने की बजाय दूसरों के फैसले करने को अपना राइट समझता है। आप परेशान नहीं हो, उनको आने दें, हम इनके कुछ ना कुछ ढूंढ लेंगे सोल्यूशन, ठीक है?
I love you.
ये बच्चा थोड़ी है, अमेरिका में अठारह साल के बच्चे अपनी फीस खुद से अरेंज कर रहे होते हैं, और ये इतना बड़ा होकर अपने बाप और भाई से पैसे मांग रहा है, इसको तो शर्म आनी चाहिए।
तुम अपना मुंह बंद रखो।
अम्मी अब्बू भी यही चाहते हैं कि हमारी शादी हो।
बट मैं डेविड से शादी के लिए फिर भी इनकार नहीं करूंगी। You know why? Because I proposed.
जब से तुमने किम भाभी के लिए अपना रिश्ता पेश किया तब से जहर लगना शुरू हो गया तुम्हारा ये छछोरापन मुझे, और यकीन हो गया कि तुम सिर्फ चिपकू ही नहीं, थाली के बैंगन भी हो।
थक गए हो?
हाँ, लेकिन जब भी तुम्हें देखता हूँ फ्रेश हो जाता हूँ।
लेकिन मैं यहाँ पे रह के थक गई हूँ डेविड। डैड से कहा है कि मुझे जल्दी पासपोर्ट भेजते हैं।
तो क्या कहा उन्होंने?
नहीं कि जल्दी भिजवा देंगे।
कोई और बात भी है?
रज़िया ने इकबाल की शादी के लिए किसी फैमिली से बात कर ली है, उन्हें घर भी बुलाया। अब अगर जुल्फी और इकबाल की बात सबको पता होती तो ये सिचुएशन ही ना क्रिएट होती।
इसके लिए फातिमा, जानती हो कि यहाँ पे खातून के बारे में बातें पहले वो अच्छा नहीं समझा जाता। तुम्हें याद नहीं कि मुदस्सिर पप्पा ने सुरैया के वक्त पे कितनी बातें सुनाई थी?
हम्म औरत के कैरेक्टर के बारे में बात करना यहाँ पर बहुत आसान है, मगर औरत की रिस्पेक्ट करना यहाँ के मर्द के लिए बहुत मुश्किल।
लेकिन सब मर्द एक जैसे नहीं होते, कुछ तुम्हारे शौहर जैसे भी होते हैं।
वैसे तुमने मुझे बहुत सरप्राइज किया डेविड। मैं पाकिस्तान के मर्दों को बहुत बुरा समझती थी, मुझे लगता था कि बहुत जालिम होते हैं। ज़रूरी नहीं कि हर मोहब्बत करने वाला मेहरबान भी हो।
हमारे दीन और कल्चर में औरत की इज्जत करना सिखाया जाता है। चंद लोगों का गलत रवैया हमारे पूरी दीन और कल्चर को रिप्रेजेंट नहीं करता।
ठीक कह रहे हो तुम। तुमने वीज़ा अप्लाई किया?
नहीं सर।
दो तीन ही ऑप्शंस हैं, या तो तुम खुद से अप्लाई कर दो या फिर मैं वहाँ जाके तुम्हें स्पॉन्सर कर दूँ। वैसे तुम मेडिकल एग्जाम भी दे सकते हो।
प्लीज़ फातिमा, मैं तुम्हें कितनी दफ़ा बता चुका हूँ कि मुझे अमेरिका नहीं जाना।
डेविड, क्यों नहीं जाना? जहाँ तक मुझे याद है तुम्हारी फैमिली तो यही बात करती थी कि दादा जान ने तुम्हारी शादी मुझसे इसीलिए की थी कि तुम अमेरिका जा सको। पाकिस्तानियों का तो ड्रीम होता है वहां पे जाना।
हाँ, लेकिन शायद दादाजी ऐसे सोचते होंगे और बाकी पाकिस्तानी भी, पर मैं इनकी तरह नहीं सोचता। मुझे नहीं जाना।
तो फिर शादी क्यों की मुझसे?
दादाजी के हुक्म की तकमील कर रहा था।
हुक्म तो मान लिया था, छोड़ देते।
फिर अपनी मोहब्बत की तकमील में लगा रहा, कैसे छोड़ देता?
मोहब्बत करते हो मुझसे?
तो बात
डेविड, मैं यहाँ नहीं रुक सकती, प्लीज चलो।
तुम मुझसे मोहब्बत करती हो, मेरी खातिर रुक जाओ। अच्छा,
तुम सब छोड़ दो।
तुम्हें सिर्फ मुल्क छोड़ना मुश्किल लग रहा है, और मुझे सिर्फ मुल्क नहीं, मुल्क के साथ साथ बहुत सारे रिश्ते भी छोड़ने पड़ेंगे।
डेविड, ट्रस्ट मी, मैं नहीं रह सकती यहाँ पर। हमारा फ्यूचर यहाँ नहीं, अमेरिका में है। यहाँ हमारी जिंदगी खराब हो जाएगी। थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के लोग तो इस अपॉर्चुनिटी के लिए मरते हैं। प्लीज चलो।
मैं जरा चेंज करके आ।
आ मिले हो Yunhi.